हालो गाइस कैसे आप सब उमिद करता हूं सब अच्छे होगे लाश्ट वीडियो मैंने आपको सेसे की मार्जन प्रोपर्टी और पैटिंग प्रोपर्टी और हमने बॉक्स बोडल के बारे में पूरा डिसकस किया था अगर वीडियो भी तक आप नहीं देखिए तो लिंक डि की है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेजिए और मेरे साथ बने रहे हैं मैं हूँ अभी नपकुमार आपका टेक्निकल कोच जहां मैं बात करता हूं सिर्फ आईटी के बारे में चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं हलो गाइस कैसे आप सब विडियो में मैंने आपको पूरा मार्जन और आपको पैडिंग बॉक्स मोडल इन सक चीज़ों के बारे मताया था यह वीडियो गाइस अगर अभी तहाब नहीं रेगे तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा उसको चैक कर जकते है आज बेस अब हो जाता है तो उसको चैनल को सब्सक्राइब नहीं की है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें लीजिए इस तरीके से पूरा CSIS हम लोग कवर करने वाले हैं और आगर तो मेरे साथ बने रही है मैं आपको सारा CSIS वैब डिजाइनिंग का सारा सब्सक्राइब कर दिया है और उसके बाद जो आज का हमारा फर्स टॉप इसको कवर करना शुरू कर देंगे तो आपका हैड आया हैड के अंदर टाइटल बेसिकलिए आज जो हम इस पढ़ने वाले वह मैं टाइटल में में सब्सक्राइब के बारे पड़ेगी बॉक्स साइज आपका एक प्रॉपर्टी होती इसके बारे पड़ेगी घ्यान गाईज हम लोग जो आज कवर करने वाले है आपका हाइट और विट के बारे बुरा बताऊंगा हाइट और हमकुष टैक्स अलाइनमेंट की यह मैंने सब टाइटल में मेंशन कर दी है जिससे आपको याद रहे कि आज हम क्या क्या पड़ने वाले है और आपका एड़ क्लोज फानली वोडी स्टाट और वोडी में हम अब आपका काम स्कार्ट कर दो के तो गाईस जो पहला हमारा आज का टॉपिक है बॉक्स साइज प्रॉपर्टी होती है बॉक्स साइजिंग जिसको हम बोलते है तो उसके बारे हम पुर वीडियल्स बताऊंगा तो मैं इसको कमेंट साइज प्रॉपर्टी है जैसे ऑट्रॉपर्टी है बॉटर वोक्स प्रॉपर्टी हुथे ध्यो वैली मेंटिझ कर दोणगा जा ख dich भी element पर padding add-on करते हैं तो जो हमने width उसे mention की है तो padding लगा के उसका width extra हो जाता है तो वो extra ना हो वो जितना width हमने उसे mention किया है basically उतने ही width में वो set हो जाए उसके लिए basically box sizing border box property लगाते हैं मैं इसको लगा के दिखाता हूँ इस सब को थोड़ा सा clear हो जाएगा तो वाइस जैसे मानगे चलिए मैंने इसके अंदर एक paragraph tag लिया और इसमें लिग रिया this is testing लाइक कोई भी word डाल दाल दिया और एक class हम बना लेते हैं style के अंदर internal choices है basically और यहां पर आके मैंने one नाम से class बनाई और इसके अंदर गाई सबसे पहले मैं border लगा देता हूँ जिससे आपको border visible हो जाएगा one pixel solid blue color का मैंने एक border लगा दिया class हम इस पे call कर लेते हैं और उसमें हम काम करते रहें कि जो भी हमें उस पे लगाना है राइप मेरी one नाम से class मैंने इस पे call कर लेते हैं आपको थोड़ा सा clear दिख रहा होगा पेज को फड़ा और जो माउट कर दिया मैंने इससे आपको clearly समझ में आए तो गाइस अभी मैं पेज को पहले रण करके रिखा रहता हूं कि कैसा भी यह वार रहा है तो जो हमारा यह folder है आज जो हमारा पी जब 15 नाम से इसको रण करके देखते हैं इस तरीकी से आपको दिख रहा होगा कि blue color का एक आपका border full width आ रहा है element पे जो आपका आ रहे है कि आपका पूरा एक block level tag है अब मैं इसमें width mention कर देता हूं like width जो हमारा heighten width है heighten width means हम अपने कीसाब से कुछ भी देसकते हैं इसके बारे में details भी net error एक tag पर लगाकर दिखाऊंगा इस सब को थोड़ा सा और clear रहाएगा इसमें width mention कर रहा हूं like 300 pixel for example समझाने के लिए तो यह मैंने इस पर लगा दिया अब मैंने इस पर refresh किया आप देख रहे हो 300 pixel means इतना आ रहा है इतना deep होता है basically अब मैं आपको थोड़ा सा differentiate करने के लिए मैं एक और element tag ले रहा हूं इसमें बोक्स बोडर की और padding की property लगा हूं इस सब को थोड़ा सा differentiate की हो जाएगा वाइ 2 नाम से मैंने एक class ली और इसके अंदर भी मैंने आपका border दाला और इसमें भी 1 pixel solid और red color का border दाल दिया और इसमें भी मैंने आपको देखे width जो ले रहा हूं दोनों के width same है तो similar ही दिख रहा है अब हम इन दोनों पर padding add-on करते हैं अब मैं second वाले पर basically padding add करूंगा first वाले पर नहीं करूंगा तो like padding मैंने ली padding का मैं short end यूज कर रहा हूं और padding like मैंने 40 pixel padding add-on कर लिए padding जो shift मैंने लगाई है वो second वाले पर लगाई है एक बार इसको run करके देख लेते है कि कैसा आ रहा है आप देखे हो गाई कि जो normal first वाला पी था जो paragraph था उसे padding नहीं लगाई है तो 300 pixel का मैंने width दिया है वो उतना ही दिख रहा है but second वाले में जिसे padding लगाई है जो मैंने select किया this is a testing second वाला तो उसके अंदर जो padding लगाई है इसके लिए हमारा जो property है जो mainly जो आज का topic है वो यही हो इसलिए बताया है कि width हमारा 300 ही रहना चाहिता हो एक्स्ट्रा हो गया एक्स्ट्रा कितना हुआ एक्स्ट्री के सब्में width की बात करूं तो आपका like मैंने कितना mention किया है उसमें आपका मैंने 40 pixel padding दिए है तो means आपका 40 pixel आपका left side से 40 pixel right side से means 80 pixel extra width हो गई 300 है बताब 300 था तो 80 pixel उसका width हो गया basically 80 pixel उसके extra add-on हो गया तो वो उतना ना हो तो उसके लिए हमारा जो control करता है property वो हमारी जो main है यह box sizing property है आप मैं 2 वाले में box sizing लगा रहा हूँ अगर आपको इस तरह की कोई issue आजाता है तो आप box sizing से ही इसको resolve करोगे box sizing इस तरीके से लिखना है इसके जो एक ही value होती है आपका border box तो यह आपका property important है जो हम अभी आपने जो issue देखा कि आपका 80 pixel width extra हो गया तो वो उसको ना होने दे तो हम इसके अंदर box sizing border box लगा देते ह अब इसको इब चेक करते हैं क्या effect हुआ basically अभी आप देख लिए रीफ्रेश से पहले यह 80 pixel extra हो गया था red वाला border अब मैं रीफ्रेश किया आप देखोंगे अब width उतना ही control हो गया जितना हो actual में 300 अब एक्टी पिक्सल जो extra width चली गई थी वो उसने control कर दिया height matter नहीं करती क्या काम है आप को थोड़ा सा clear होगया होगा कोई भी doubt हो गाइस comment करके पूछ लेगा मैं आपको respond कर दूँगा percentage में भी दे सकते हैं और एक हमारा max width का concept भी होता है जो मैं भी आपको लगा के दिखाऊंगा वो भी use हो सकता है pixel में value देने का मतलब होता है कि आपने fix कर दिया उतने pixel में ही रहेगा screen का size चाहिए आपका light आपका बड़ा अगर आपने 300 pixel width इसमें डाल दिया तो 300 जो size आता है वो कितने भी बड़ी है कितने भी छोटे screen हो जितना हो size दिखा रहा वो उतना ही रहेगा auto adjustment अपने आपको नहीं कर पाती pixel value लेकि percentage आपको बढ़ाए percentage means हम 100 को full percentage मानते means अगर मैंने किसी width में percentage value दी है तो means वो screen के हिसाब से percentage wise automatically calculate कर लेगी तो guys percentage भी एक अच्छा option है अगर आप responsive के करना चाहते हो अबरे page को तो percentage में ले सकते हो width को but guys ध्यान दखिएगा height जो होती है height हमेशा pixel में ही mention की जाती है height आपको जितना भी fix करना है किसी भी content किसी भी element का तो आप pixel में ही होगे height percentage में नहीं लेते है यह कि height आपको जितना data increase होता है height automatically इतनी बढ़ती रहेगी अगर आपको fix करना है तो pixel में आप fix कर सकते हैं ठीक है चलिए अब इसको लगा के देखते है तो height and width के लिए guys मैं एक h1 heading tag ले लेता हूँ तो जिसके अंदर मैंने लिखा this is testing adding tag like h1 and then close कर दिया और guys इसमें height and width में लगाँगा एक और class बना रहा हूँ जो उसमें लगाँगा इसमें लगाँगा मैं different class बना रहा हूँ जिससे आपको confusion ना हूँ वाइक 3 नाम से मैंने class बना ली और उसके अंदर आपको जो height and width लगानी है वो लगाएगे height and width guys आपको stat पर दिखेगी इसलिए में कोई border लगाना पड़ेगा जिससे आपको दिखाएगे कि इतना height and width उसमें अपने apply हो चुका है तो one pixel solid red color का like मैंने इसमें like something green ले देता हूँ और border थोड़ा सा border देता हूँ one pixel थोड़ा छोटा रह रहा है तो five pixel ले देते हैं थ्री इक पर चेक करते हैं किस तरीके से इसका output आ रहा है H1 का तो आप देख रहे हो फुल विट ले रहा है obviously लेगा आपका element tag है border five pixel mention किया है direct color का तो वैसा आ रहा है height by default guys अगर आप mention भी नहीं करते है कई वार आपको fix करनी पड़ते है तो आप pixel में कर सकते है नहीं करते हैं तो जितना इस h1 heading में content आता रहेगा height automatically increased होती रहती है main होता है फंडा सारा width का होता है width by default 100 आ रही है अब मैं इसको कितने तरीके से control कर सकता हूं मैं आपको बोचीज बताऊंगा like by default 100% होती है width अगर आपको मान के चलिए कि जैसे मैंने इसके अंदर पहले मे आपका width की बात कर लेता हूं जो तीन तरीकी से width लगाते है एक percentage वाई पहले हम pixel की बात कर लेते है like मैं इसके इसके इंदर 500 pixel value दाली तो pixel में आके मैंने देखा तो आपका 500 pixel means इतनी screen पे आ रहा है इतना ही होता है अब मैं इसको mobile पे खोलू, tablet पे खोलू, laptop पे खोलू, desktop प दिखा रहा है उतना ही आएगा auto adjustment वो अपने आपको नहीं कर सकता है तो यह point आपको ध्यान डखना है तो आपका light अगर मैंने screen को अगर छोटा करा light मैंने इसको इस तरीके से minimize किया तो आभी देख रहे होगे कि नीचे scroll bar आ जाता है जो हमाई responsive page खराब करता है इसकी आपका left right ऐसे करना बड़ेगा तो वो चीज सही नहीं होती है तो यह चीज आपको ध्यान डखना है जब तक आप responsive bootstep technology पे काम नहीं करते हो तो आप भी help of CSS से भी काम कर सकते हो तो width को आप pixel में होगे तो यह इस तरीके से इस आएगा 500 pixel जो green वाला है वो अपने आपको auto adjustment नहीं कर इसके वी से सारी issues आए नीचे scroll bar आ गया तो अब हम इसको like मानगे चलिए कि इसी चीज को मैं एक और tag ले लेता हूं आपको समझाने के लिए कि जम मैंने आपका like एक और tag ले लिया उसमें एक fourth नामसे glass बना लेता हूं dot for इसमें भी bottle लगा लेते हैं इसे मैं को differentiate कर पाऊं कि क्या करना चारा हूं basically आपको समझ में आ जाएगा like इसमें अंदर और orange color डाल लेते हैं और width ले लेते हैं इसके अंदर हम मैंने जो लिए width गाइस मानके चलो कि मैंने इसमें 100% width ले रहा हूं like 50% कर देते हैं ठीक है 50% width मैंने अशली करी और इसके इंदर जो four नामसे glass बनाई है हो दाल देता हूं percentage किस तरीके से width काम कर रही है यह आप देख सेबते हो तो percentage like orange वाले में 50% है वैप page का आधा हो ज हमारा आपका स्कीन का साइज है आपकी बड़ी स्कीन होगी तो percentage 50% इसकीन का half ले रहा है अगर मैं जब इसको like छोटी स्कीन पर करता हूं मुबाइल पे किया मिनिमाइस किया तो अभी मेरा 100% page जो आपको दिख रहा होगा वो इतना आ रहा है तो अभी आप 50% यारी इसको इतना बन गया तो 50% मदब page के हिसाब से automatically calculate कर लेगा यह basically हमारा percentage का हिसाब होता है अब मैं जो आपको next width तरीका बटा रहा हूं वह हमारा basically max width होता है max width में guys pixel में ही value जालते है mostly तो एक बार उसको लगा के दिखा देता हूं like fifth नाम से class बना ली और इसके अंदर भी मैं border लग max width is a responsive width guys इसको ध्यान रखना है इसके इंदर pixel में ही value लेते है like मैंने इसके इंदर 500 pixel डाल दिया जैसे मैंने इस वाले के इंदर 500 width डाला था इसके इंदर max width डाला तो अब आप 3 वाले में और इसमें compare देख सकते हैं दोनों कैसे दिखेगे like पहले मैं class call कर लेता हूं इसके इंदर मैं 5 वाली class call कर लेता हूं है अब इसके पार एक बार चेक करते हैं किस तरीके से आ रहा है पेज को पहले बढ़ा कर लेते हैं और refresh करते हैं अभी आप देखो green वाला और जो आपका ये brown वाला color है वो दोनों width में अभी तो बिल्कुश सिमनर दिख रहे है कोई विड्ट आ रहा है कितना हमें दाला है 500 pixels और जो last वाला जो आ रहा है वो कितने आ रहा है width आपका कितना दाला है मैंने इसके इंदर max width दाला है max width equals to 500 pixels दाला हुआ है और जो ये वाला था वाईस वो किसमें दाला है width ये वाला हमें जो लिया था width आपका नॉर्मल width से लिया था बट हमने percentage में लिया था तो अभी हम first और ये first वाले h1 की और last वाले h1 की comparison कर रहे है कि दोनों दिखने में अभी same लग रहे है दोनों width same है बट जो ये विड़ते है 500 pixels के साथ है और ये वाला जो विड़ते है max width 500 है तो जब मैं skin को छोटा करूंगा तब आपको इसमें difference समझ में आएगा like मैंने इसको छोटा कर रहा है अभी आप देख रही हो जो green वाला है वो अपने आपको एक pixel में value दली हुई है तो वो अपने आपको auto adjustment नहीं कर पा रहा बट आपका जो last वाला है brown वाला max width के साथ है तो उसने अपने आपको full skin के साथ से auto adjustment कर लिया जो नीचे scroll आ रहा है वो green वाले के वैसे एक issue है क्योंकि वो auto adjustment नहीं हुआ but max width automatically आपका responsive work कर रहा है इसलिए हम max width को ज्यादा prefer करते है as compared to normal width अगर आप pixel में डाल रहे हो तो percentage के साथ से calculate कर लेगा तो यह point आपको ध्यान रखना है बात रही height की तो height आप जैसे मर्जु दाल दीजिए height जैसे मैंने बताया आपको pixel में ही जालना है percentage में height आपको कभी नहीं लेनी है like मैं आप चलिए 3 वाला है इसमें जितना भी आप height डालोगे like मने height इसमें 300 pixel दाल दिया 3 वाली first वाले h1 पे तो उसकी height obviously उतनी हो जाएगी इतना आप mention क होगे जिसकी height जितनी जालना चाहो height आप उतनी ही ले सकते हो normal है height डालना लिखा जाता है तो text align होता है आपका text align एक last property भी है then guys हम इसी कुछ direction property भी बढ़ेगे और इसके बाद हम vertical align कुछ property है आपका वो भी मैं इसके इंदर बताने वाला हूँ तो जो जो भी हम पढ़ने वाले मैं आपको यह mention कर देता हूँ तो इसमें अब भी basically हम लो क्या पढ़ लिख जेता हूँ कि आज basically हम पढ़ने गया वाले आप text की तो guys इसके अंदर में आपको text alignment and text direction property के बारे बुर details बटाऊंगा इसके अंदर guys जो basically हम लोग पढ़ेगे text alignment बोला जाता है बुरा लेकिन लिखा जाता है जो text align होता है basically text align के बारे में बोड़ा पढ़ेगे done guys हम लोग text align text align आपका last property होती है वो पढ़ेगे then आपकी direction के लिए property होती है direction के बारे में पढ़ेगे और एक आपका unicode bd इस property के बारे में बताऊंगा और finally हम लोग vertical align property के बारे में discuss करेगे vertical align तो यह सारी property अभी और आपको पढ़ेगे तो अब इसकी बात करने थे details में like तो सबसे पहले text coordinate align है alignment means आपकी इसके और 3 value जरती है वह आपकी यह value होती है accident में हमारा left हो सकता है आपको left लगा सकते हो center कर सकते हो right कर सकते हो तो यह सारी चीजह इसके बारे हाती है तो इसके अंदर जो आएगी आपका left आसकता है जो default होता है, आपका right होता है, और आपका center होता है, ठीक है, और आपका justify एक property होती है, justify आप ही लगा सकते हो, ऐसे ही, यही सारी value आपकी last वाले पे होती है, बट last वाला जो होता है, नाम से ही दिए रहे, कि जो effect आएगा, आपके पहरा graph ही है, जो भी आपका tag है, उसकी last line पर आएगा, तो इस point को भी आपको ध्यान दखना है, values होई रहेगी, direction के अंदर, इसके अंदर RTL होता है, RTL, right to left, जो हमने एक tag HTML को भी पढ़ा था, और unicode bd, इसकी property होती है, आपको वो भी इसके अंदर बता होंगा, और vertical align के अंदर भी, आपका लाइक एक top हो सकता है, like and super, तो यह guys हमारी इसके अंदर basically value हो सकती है, तो अब इसकी detail में बात कर लेते हैं, basically, तो पहली जो property है अगरे समय text align, मैं उसको लगा के लिखाता हूँ, like for the example, आपको एक अलग से class बना लेते हैं, text नाम से class बना रहा हूँ, यह भी text की property है, तो आपको ध्यान रहेगा कि किस नाम से ही है, तो text का जो भी हम कर रहे हैं, इसमें कर लेगे का, तो इसके अंदर जो पहली property है, text align, आपका left right by default होता है, तो फिर भी मैं left लिख रहा हूँ, और इस text वाले को like, आपका h2 heading ले ले class लगा लेते हैं, जो हमारी class का नाम है text, और इसके अंदर जो भी आपको word डालना है, वो आप word mention कर दो, like जैसा भी आपको लिखना है, this is text property, और h2 close करा, chat करते है, h2 किस तरीके से effect कर रहा है, तो by default left ही आ रहा है, क्योंकि मैंने जो इसकी text align की property लिख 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 लि आप मालगे चलिए, मैं इसकी value text line की change करके इसको आपको center कर रहा हूँ, तो center में देखते है कि इस तरीके से effect कर रहा है, आप देखोगे कि आपका center tag की तरह गाम करा है, तो आपका text है, वो centerize हो गया, और अगर मैंने इसको text align right लिखा, तो आपका right हो जाएगा, right hand side पर आ ज ठोटा कर देता हूँ, तो अभी आप देख पा रहे होगे कि this is a text property right hand side पर आभी है, तो इस तरीके से हम text में लगा सकते है, आप जो text align की जो a4 value होती है justify, वो लगाने के लिए इस text को थोड़ा सा मुझे repeat करना पड़ेगा, इस से थोड़ा paragraph type बन जाए, तो इस तरीके से मै ने इसको कर दिया, repeat कर दिया basically text को, जिससे थोड़ा paragraph आएगा, तो ही आपको easy way से समझ में आएगा, like email h2 में ही है, इसको आके एक बड़ चेक करते है, refresh किया, तो अभी आप इसको मैं left कर देता हूँ, text line left कर दिया, और अब इसको एक बड़ चेक करते है, आप देख रहे हो, कि इसके अंतर भी data overcome है, दो line का मैं at least इसको बना लेता हूँ, इससे थोड़ा page पर cover हो जाएगा, या हम instant width mention कर देते हैं, इससे आपको ज्यादा full width पी भी नहीं आएगा, आपको visibility भी easy हो जाएगी, इससे आपको थोड़ा और clear नजर आएगा, कितना area बन रहा है, border, five two pixels, solid, red color का border मैंने लगा दिया text में, अब इसको एक बार refresh करते हैं, तो आप देख रहे होगे कि left है, तो left hand side में आ रहा है, बट जो data है आपका right hand side से guys, आपका थोड़ा सा आगे पीछे हो रहा है, तो इस message को आपको पूरा line करने के लिए, जो आपकी tax line है, उसमें justify property डाल देते हैं, justify से आपका tax पूरा एकदम justify हो जाएगा, जैसे MS office में भी option होते है, आप tax को आप left कर सकते हो, right कर सकते हो, center कर सकते हो, justify कर सकते हो, justify करने से tax उस box में, border में आपका पूरा fit हो गया, तो इस तरह कि tax आपकी property लग सकती है, अब आपको इसको होड़ा सा old समझाने के जो हमाई next property है, जो basically, आपको मैंने है लिखा है, आपका tax line last भी होती है, last वाली में भी same value है, बट वो जो work करेगा, उसर्फ last line पे work करता है, मैं इसको एक बार लगा के दिखा देता हूँ आपको, like मैंने यह ही h2 copy कर लिया, और नीचे डाल दिया, tax one नाम से class कर लेते हैं, उपर में one नाम से class यही चीज रिपीट कर देता हूँ, property बदल दूँगा, तो मैंने tax one नाम से class ले लिया, और इसके अंदर जो मैं ले रहा हूँ, like मैंने right लिखा, और property का नाम बदल दिया, last कर दिया, तो इफेक्ट आए, और राइज वो last one line पर ही right होगा, बाकी पर कोई effect नहीं होगा, refresh करते हैं, आपका नीचे वाले box देख रहे हो, सिर्फ नीचे वाला ही right हुआ है, जो सबसे last line है, बाकी पहले ज़र आपके कोई effect नहीं पड़ा, इस तरीके से आप उसको अगर center भी दालोग here is, अब हम next property की बात कर लेते हैं, जो next property basically जो हमारी है, वो आपका direction property होती है, जिसमें हम rtl लिखते है right to left, ये किस तरीकी से वर्क करती है, इसके लिए, मैं एक आपका paragraph ले ले लेता हूँ, इसको समझाने के लिए, like मैंने p tag लिया, और मैं लिखा, this is right to left, something ऐसा लिख दि है, तो like मैंने इसके अंदर dl, like class भी ले ले लेते हैं, जो कोई भी नाम दे सकते हो, like मैंने इसमें test नाम से class बना ली, और इसके अंदर मैं direction लगा रहा हूँ, जो property है, इसमें आपका लिखा rtl, right to left बोलते हैं basically इस property को test नाम से class है, उसमें एक बार folder के देखते हैं, क्या effect है basically rtl से, तो इसके अंदर मैंने class लगा लेता हूँ, यहाँ पर जो मैं उपर बनाई है, test नाम से class है मेरी, तो एक बार सको check करते हैं, last paragraph पे मेरे क्या effect हूँ है basically, तो आप यह देखोगे, आपका जो text है, आपको देखनी रहा होगा, मैं page को छोटा कर देता हूँ, यह text ज में एक V value होती है, यह direction लगा सकते है, अब आपकी जो यह last property है इसके इंदर basically, जिसको हम unicode BD, BD override लिखते है इसके एक value, वो लगाता हूँ, तो इससे देखिए क्या होगा basically, यह आपकी तभी काम करेगी जब आपका direction लगा होगा, unicode BD, BD, override, यह एक value होती है guys, यह लिख रहे होगे, यह text आपका विल्कुल एक्दम mirror image हो गया, उल्टा हो गया, जैसा लिखा है पूरा उसका opposite हो गया, यह guys, आपको कभी इसकी निर्ट पड़े तो इसको भी आप लगा सकते है, unicode BD किस तरीके से काम कर लिए, यह guys, अब हम जो last property है, vertical alignment, उसकी बात कर लेत जो guys, आपका super है, जो super होता है हमारा, वो basically आपका text top को वर्क करते हैं, कई बार text top काम नहीं करता है, तो हम super लगा सकते हैं, text bottom वैसे वर्क करेगा, यह sub करता है, यह guys, जैसे HTML में, हमारे super script और sub script tag थे, जो text को उपर नीचे कर सकते हैं, उसके normal baseline tag से, तो उसको basically हम super और sub script tag ब और super के लिए super लगा जते हैं, मैं इसको लगा कर दिखाता हूं basically, मानके चलिए guys, मैं एक नीचे tag ले रहा हूं, like s3 ले लिया, और इसके अंदर मैंने ऐसे लिखा, like bridge, technosoft, और एक space जालके मैंने आपका like register tag में आपका symbol लगाना चाहरा हूं, तो ret, जो एक HTML entities थी, तो इस त output किस तरीके से आ रहा है, like में आया, और refresh किया page को, तो आप ही देखोगे, कि जो bridge technosoft, R जो लिखा है, बिल्कुल पैलर आ रहा है, उसके, कोई ऐसा, कोई difference नहीं है, अब मैं चाहता हूं, कि R, bridge technosoft के just, आपका थोड़ा सा उपर आए उससे, तो उसके लिए guys, कैसे लिखे है, span tag भी आपको थोड़ा सा use हो जाएगा अभी, span tag ले लिए, इसके फरक नहीं पड़ेगा, जब यह इसले लगाएगा, कि मैं इसले कोई special caces लगा पाहूं, अभी यह inline है, उसको break नहीं कर रहा है, line को, इसले span हम बीच में, इस पर लगा सकते है, यह S3 पर caces नहीं लग super, super से guys, आपका like, यह जो property मैं ने लगा दिए style में, vertical align, super, इससे आप देखोगे कि जो आपका text है, basically, वो थोड़ा सा normal baseline से उपर हो गया, तो यह basically super का गाम हो रहा है, अगर guys, इसके अंदर में सब लगा दू, तो basically, यह आपका normal वाले से फोड़ा down हो जाएगा, एक बार इस इदनी होती है, वो default होता है, तो guys, basically, दो property है, vertical alignment में use कर सकते हो, super और आपका subscribe, जो sub होता है, basically, यह use हो जाता है, text का अगर कोई case होता है, यह text का कुछ image के साथ करना होता है, तो हम text top और text bottom भी लगा सकते है, text bottom सब को represent करता है, और text top super को represent करता है, तो यह guys, तो यह सारी property, basically, हम लोगों ने अभी सीखिये, जो हम इस तरीके से लगाते है, अगर guys, आपको इसमें कोई doubt हो, कुछ भी अगर आपको पूछना हो, तो comment करके पूछ सकते है, वीडियो अच्छी लगे, तो guys, like कर दीजिएगा, motivation मिलता है, और अच्छी लगे, तो आपके share कर दीजिएगा, चैनल को वीज़ा सबस्प्राइब नहीं किया है, तो चैनल को सबस्प्राइब जुरूर कर लिजिए, तो guys, आज के लिए इतना ही practice कीजिएगा, ओके, bye bye